हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Agriculture Department यानी कृषि विभाग की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पर भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। आप सभी लोग घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से इन एप्लीकेशन फॉर्म को भर पाएंगे और जो भी प्रोसेस होगा आवेदन करने का उसको फॉलो भी कर पाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें, कृषि विभाग के अंदर फील्ड वर्कर के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं, जिसके लिए कोई भी इंडियन मेल एंड फीमेल, भारत का नागरिक महिला हो या पुरुष, दोनों एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। इस वैकेंसी की तीन सबसे अच्छी खास बातें आपको बताना चाहेंगे, उसके बाद वीडियो के टॉपिक में आगे बढ़ते हैं। पहली सबसे अच्छी बात तो आपको सामने दिख रही होगी, बिना किसी एग्ज़ाम के केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पर आप सभी की सीधी भर्ती है और इंटरव्यू की तारीख भी आ चुकी है। 24 मार्च 2024 को आपको इंटरव्यू देने के लिए दिए गए जगह पे पहुंचना होगा। दूसरी सबसे अच्छी खास बात ये कि इसका जो ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी आपको भर के कहीं पे भेजना नहीं है, बल्कि इंटरव्यू वाली तारीख को अपने पास अपने साथ में इस फॉर्म को भर के रखना होगा और इसी वजह से आपका जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पर आपको बता दें, ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल जाती है, जहाँ पर आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। 18 से 50 साल के उम्र का कोई भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएगा। इस वीडियो को आगे देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी आपके काम की लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही अपडेट आगे भी देखने के लिए, पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। आइए चलते हैं आज के अपने main topic official website plus notification पर। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया गया, तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद पहला काम व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है और दूसरा आप लोग व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्क्रॉल करके नीचे आते हैं तो आपको जो लिंक है वो मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा गूगल पे जाके टाइप करेंगे Nokari Khabar डॉट कॉम या W W W dot Naukri Khabar dot com, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। डेट्स के अंदर ज़्यादा कुछ दिया नहीं है, केवल और केवल इंटरव्यू की डेट है जो कि यहाँ पर आपको बताई गई है।
यहाँ पर थोड़ा सा मिस हो गया है, आपको बता दें कि 27 की जगह यहाँ पर 24 मार्च को आपको इंटरव्यू के लिए जाना होगा। रिजल्ट की डेट बहुत जल्द अनाउंस करी जाएगी। अप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं तो बिल्कुल फ्री है। आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, आप सभी इन वैकेंसीज़ के लिए निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद नीचे आते हैं तो आपकी एज है 18 से 50 साल की आपकी एज है, आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। वेरियस नंबर ऑफ पोस्टें आपको मिल जाती हैं। बात करते हैं कौन सी पोस्ट है, तो यहाँ पर देखिए फील्ड वर्कर के पदों पर भर्तियाँ हैं, जिसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास रखा गया है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कौन-कौन इन वैकेंसीज़ के लिए आवेदन कर पाएगा। तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, इसके लिए मेल और फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी की जॉब्स मिल जाती हैं, जिसके लिए क्लिक करके आप लोग जॉब्स के लिए आवेदन कर सकते हैं और जानकारी भी देख सकते हैं। सैलरी की बात करते हैं तो अठारह हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी है, प्लस यहाँ पर आपको 24% का एच आर ए भी दिया जाएगा। उसके बाद है आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। आप इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे सिलेक्शन पा सकते हैं। अभी हम नीचे आते हैं जहां से आपको एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन का लिंक देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों हमारा नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। आई सी ए आर यहाँ पर आपको बताया गया है और ये भी कि national bureau of plant genetic resource की तरफ से ये नोटिफिकेशन है। कोरिजेंडम है यहाँ पर और यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू पहले ही हेडिंग में लिख दिया गया है। और अगर हम बात करें इंटरव्यू की डेट के बारे में तो यहाँ पे पहले नंबर पे फोकस करेंगे तो आपको यहाँ पर सबसे मेन चीज़ें बताई गई हैं कि आपको 27 मार्च 2024 को इंटरव्यू के लिए जाना होगा। डेट यहाँ पे क्लियर है, 27 मार्च 2024 सुबह के 10 बजे आपका इंटरव्यू होना है। इसके बाद यहाँ से नीचे देख सकते हैं आप सभी वेन्यू है, न्यू दिल्ली के अंदर आपका इंटरव्यू है। इसके अंदर आपका तीन चीज़ें बताई गई हैं, पोस्ट नेम बताया गया है, सैलरी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज लिमिट, इसको आपको देख लेना है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाता है। बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है, एप्लीकेशन फॉर्म है। देखिए यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज़ की आकार की फ़ोटोग्राफ लगानी होगी। डेट ऑफ इंटरव्यू की जगह आपको 27 मार्च 2024 डालना है। Full name, father name, date of birth, age वगैरह आपको यहाँ पर डालनी होगी। फॉर्म बिल्कुल सिंपल सा है, इस फॉर्म को अपने साथ ही रखना होगा जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे। बाकी की जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में जो भी जानकारी आपको दी गई है अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।